Welcome back to DS classes. DS classes में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग बात करेंगे class 8 lesson 3 the ungrateful jeweller। जो भी class 8 के स्टूडेंट है उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। एंड हाँ, जो भी स्टूडेंट न्यू है वीडियो पे वो हमारे चैनल DS classes को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जिससे हमारी वीडियो आप सभी तक पहले पहुंच सके। सो बिना टाइम वेस्ट करे हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, जैसे कि इसमें पूरे question answer की पूरी PDF है, आप लोगों को डाउनलोड करनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दी हुई है। एंड then एक चीज़ और, क्लास फर्स्ट सेकंड मतलब चैप्टर का, सॉरी class 8 के चैप्टर फर्स्ट और सेकंड की भी डिस्क्रिप्शन लिंक दी हुई है, तो आप लोग उस पर जाइए, पहले उसको चेकआउट कर लीजिएगा। फर्स्ट दिया गया है, अगर आपको बहुत सरल शब्द में या बहुत सरल लैंग्वेज में अगर आपको question answer चाहिए तो आप लोग प्लीज़ जाकर एक बार ही तो चेक कीजिएगा। When could the wood cutter not earn any money? Answer is ये है, the wood cutter could not earn any money during the rainy season. अभी आपको एक अच्छी बात बताती हूँ, सिर्फ इतना जो है बस यही इसका आंसर है, क्योंकि आप अगर क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे तो इतनी और इतना तो आपको क्वेश्चन में मिल जाएगा। तो the wood cutter could not earn any money during the rainy season. ठीक है, सेकंड देखेंगे who were trapped in the well. इसका हिंदी मीनिंग क्या होगा कि कुएं में कौन कौन फंसा था। ठीक है, और आंसर क्या होगा इसका, देखिए यहाँ पर, a monkey, a tiger, a snake and a jeweller trapped in the well. Monkey, tiger, snake और ज्वेलर चारों जन किसमें फंसे हुए थे? कुएं में, वेल में। ठीक है, थर्ड देखिए, how did the tiger, the monkey and the snake help the woodcutter. तो क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि कैसे टाइगर, मंकी और स्नैक ने लकड़हारे की मदद की थी। ठीक है, सो आंसर is, इसका आंसर ये है, ये थोड़ा सा बड़ा है क्योंकि इसमें आपको सभी ने जो जो हेल्प की उसके बारे में बताना है। तो सबसे पहले अपन मंकी की बताएंगे कि the monkey dropped some fruits for the wood cutter. मतलब जो बंदर था उसने उसके लिए कुछ फल तोड़ कर लाया था जब उसकी एनर्जी डाउन हो गई थी, जब उसको बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी। The tiger presented him a set of gold and a monkey तो जो टाइगर ने कैसे हेल्प करी थी, टाइगर ने उसके लिए क्या लेकर आया था, सेट ऑफ गोल्ड मतलब सोना लेकर आया था और ऑर्नामेंट्स भी लेकर आया था। क्या, ज्वेलरी मतलब कि आभूषण, ऑर्नामेंट, ठीक है। और the snake bite the queen thus, और जो स्नैक था उसने क्या किया था, क्वीन को बाइट किया था, काटा था, क्योंकि वो प्रिजन में था, जेल में था और उसको बचाना उसके लिए ज़रूरी था, इसलिए। तो इस टाइप से thus they all help wood cutter, इस प्रकार से इन सभी ने वुड कटर की मदद की। ठीक है, है ना सिंपल, सबसे सिंपल है ये क्वेश्चन, और सबने बहुत बड़ा बड़ा लिखवाया, देख लीजिएगा। Why was the wood cutter put in prison, मतलब कि जो वुड कटर था उसको प्रिजन में, जेल में, प्रिजन मतलब जेल होता है, कारागृह है, कारागृह बोलते हैं उसको, तो उसको क्यों रखा गया था, कारागृह में उसको क्यों डाला गया था। सो फोर्थ आंसर is ये है कि the wood cutter was put in prison, मतलब जो वुड कटर है उसको प्रिजन में रखा या डाला गया क्योंकि because the ornament which the tiger gave him, जो ऑर्नामेंट मतलब जो आभूषण थे और जो सोना था उसको दिया था, किसके द्वारा दिया गया था, टाइगर के द्वारा दिया गया था। Him were the lost ornament, वो कैसा था, लॉस्ट खोया हुआ या गुमा हुआ आभूषण थे, ऑर्नामेंट्स थे, जेवरात थे, ऑफ the queen, किसके, क्वीन के, जो रानी थे उसके वो खोए हुए आभूषण थे जो टाइगर के द्वारा वुड कटर को दिए गए थे। तो लेकिन सबको ये लगा कि जो वुड कटर है वो क्या है, चोर है, उसने चोरी की है, क्योंकि जो ungrateful jewellers था वो उसको लेकर आया था। ठीक है, अभी यहाँ पर आप ये वाला देखिएगा, ये वाला नहीं, ये रह गया, sorry. Who among the four trapped in the well proved ungrateful to the woodcutter और कैसे। ठीक है, तो उनमें से कौन अनग्रेटफुल हुआ, तो वो जो ज्वेलर था वही हुआ। ये है, यहाँ पर देखिए, among the four of the jewellers was the only ungrateful person. जो चारों थे बैल में जो फंसे हुए थे उनमें से सिर्फ एक ही था जो अनग्रेटफुल था, थैंकलेस था, मतलब कि कौन था वो, ज्वेलर था, अनग्रेटफुल पर्सन था। Because he told him He told him या फिर the king लिख सकते हैं, किंग ही लिखिएगा ये। तो he told the king that, क्या बोला उसने राजा को, that wood cutter had stolen the ornament which were lost. उसने जो देखो सबसे पहले तो ये उन्होंने पूछा था कि उनमें से कौन जो था वो अनग्रेटफुल था, तो ज्वेलर लिख दिया अपन ने, ठीक है। एंड then क्या किया कि, और उन्होंने पूछा था कैसे वो अनग्रेटफुल था, क्योंकि उसने जो राजा था उससे बोला था कि जो वुड कटर है वो चोर है, क्योंकि उसने आपके ऑर्नामेंट चुराए हैं जो आपके खो गए थे, ठीक है। तब कि ये गलत था क्योंकि टाइगर ने उसको दिए थे, वो तो बेचारा बेचने के लिए आया था, सोचा था कि गोल्ड के बदले पैसा मिल जाए, बट ऐसा नहीं हुआ। जो ungrateful jeweller था उसने उसको फंसा दिया, ट्रैप्ड कर लिया था। अभी यहाँ पर देखेंगे what did the snake do to help the woodcutter. जो स्नैक था उसने कैसे और क्या मदद की, मतलब क्या मदद की का आंसर ही यह है। एक मिनट निकालूं, ये है snake bite the queen on her forehead. जो स्नैक था उसने कहाँ काटा था रानी को, फोरहेड पर, माथे पर, such that she could not recover unless the wood cutter touched her forehead with his axe. वह जब तक रिकवर मतलब फिर से पहले जैसी नहीं होगी जब तक जो वुड कटर है वो उसकी कुल्हाड़ी को उसके माथे से टच नहीं कर देगा। थस इसी प्रकार the wood cutter gained king favour and was freed. और इस प्रकार से जो वुड कटर है उसने राजा का विश्वास, फेवर लिया और क्या किया, फ्री हो गया वो। आपको लिखना है तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं ये सारी लाइन क्लियर कर देती हूँ, आपको प्रॉब्लम ना हो जिससे, ठीक है। इसका भी स्क्रीनशॉट, क्योंकि आप लोग इतनी जल्दी कैसे लिख पाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आप लिख लीजिएगा, मैं ऐसा कर दे रही हूँ क्योंकि आपको स्क्रीनशॉट लेने में दिक्कत ना हो। और ये सबसे छोटे छोटे आंसर हैं जो आप लोग बहुत आराम से याद कर सकते हैं। और आपको तो पता ही है कि क्वार्टरली एग्ज़ाम 30 अगस्त से कुछ स्टार्ट हो रही है, तो आपको अगर इम्पोर्टेंट question answer की लिस्ट चाहिए है तो आप लोग प्लीज़ मेरे को ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, क्योंकि उसका भी एक वीडियो आने वाला है क्वार्टरली एग्ज़ाम के लिए, आईएमपी क्वेश्चन के लिए, ठीक है। और हाँ, सबको पता होगा कि 5th तक ही आना है क्वार्टरली एग्ज़ाम में।
जो भी class 10th के स्टूडेंट है, जो बाई चांस अगर इस वीडियो पर आ गए तो उनके लिए भी एक खुशखबरी है कि उनके लिए भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ ही जाएंगे चैनल पर। आप लोग भी प्लीज़ बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि कभी भी इस पर वीडियो डाल सकती है। What happened to the jeweller in the end, जो ज्वेलर है उसके साथ आखिरी में क्या हुआ? तो वो अपने जो उसने किया है उस पर बहुत पछताया, उसे बहुत बुरा लगा। ये देखिए, the ungrateful jeweller was है वो very much ashamed of his act in the end. तो वो जो आखिरी में था, आखिरी में अंत में क्या हुआ, जो ungrateful jeweller था, कृतज्ञ जौहरी था, वो बहुत ज़्यादा असेम्ड शर्म आई उसे उसके किए पर। ठीक है, तो that was the answer last question of last question. तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते थे। तो ये रहे class 8 lesson 3 the ungrateful jeweller के question एंड आंसर। अगर आपको इसकी फुल एक्सरसाइज चाहिएगा।